Hello students, myself G H Chauhan, team botany CLC Sikar. हम लोग डिस्कस कर रहे हैं GURUNEETi 12 बाई 13 टॉपिक है इसमें इकोलॉजी। इकोलॉजी में भी सब टॉपिक है इसका organism, population and ecosystem. Previous year में जो भी uh, इस इन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हैं हम उन्हें डिस्कस करेंगे। ओबियसली इकोलॉजी एक बहुत अच्छा टॉपिक है और इसमें से uh, 10 से 12 क्वेश्चंस बड़े आराम से PMT में हर साल लगभग पूछे जाते हैं, है ना। तो इसमें अपना पहला क्वेश्चन है, ये पॉपुलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। पॉपुलेशन किस तरीके से ग्रोथ करती है और किस तरीके से पॉपुलेशन में डिक्रीजिंग पॉइंट हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पर चार टर्म बड़े खास हैं, एक है नेटलिटी, एक है मोर्टेलिटी, एक है एमिग्रेशन और एक है इमिग्रेशन, है ना। तो इमिग्रेशन <clears throat> आने वाले जो ऑर्गेनिज्म है पर्टिकुलर टाइम पीरियड में जो पॉपुलेशन से ऐड हो जाते हैं, इसका जो फॉर्मूला है मैंने ऑलरेडी इस पर बना रखा है, N T plus one is equal to N T plus B. B है यहाँ नेटलिटी को शो करते हैं, बर्थ रेट कह सकते हो। आई मतलब इमिग्रेशन है और डी का मतलब है मॉर्टेलिटी यानी कि डेथ रेट, और ई है यहाँ पर <coughs> किसी भी एक पॉपुलेशन में पर्टिकुलर टाइम में जो लोग उस पॉपुलेशन को या डेंसिटी को छोड़कर कहीं दूसरी जगह पर शिफ्ट हो जाते हैं, migrate any other place from a population. तो यहाँ पर कहा गया है कि एक जीव वैज्ञानिक के चूहों की समष्टि, चूहों की समष्टि के बात किया जा रहा है। औसत जन्म दर यहाँ पर कितनी है, जन्म दर है, बर्थ रेट है आपके लिए टू फिफ्टी यहाँ बर्थ रेट है, और यहाँ पर जो औसत डेथ रेट है वो है आपके लिए टू फोर्टी यहाँ डेथ रेट दिखाई गई है। आप्रवासन, आप्रवासन का मतलब है कि यहाँ पर इमिग्रेटेड जो लोग हैं वो आए हैं ट्वेंटी, तो इमिग्रेटेड कहाँ रखोगे, प्लस ट्वेंटी इसमें आ जाएगा, है ना। और यहाँ पर यहाँ मोर्टेलिटी एमिग्रेटेड पर्सन है, ई जो रिप्रेजेंट किया जाता है तो वो थर्टी है। तो इनका अपन कैलकुलेशन करते हैं तो अपन को क्या मिलेगा, ये हो गया टू सेवेंटी माइनस टू फोर्टी और थर्टी कितने हुए, टू सेवेंटी, है ना। तो दोनों ही कंडीशन में हमें टू सेवेंटी टू सेवेंटी नज़र आ रहे हैं, मतलब कि वन जो वो जीरो। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको ये जीरो शून्य नज़र आ रहा है, तो पॉपुलेशन की ग्रोथ यहाँ पर शून्य कंसिडर की जाएगी, ठीक है।
तो इस तरीके से फॉर्मूला एनसीईआरटी में दिया है। इसमें सभी की जो डिजिट हैं उनको पुटअप करना है और उससे हमें फॉर्मूला मिल जाता है। नेक्स्ट, किस में <clears throat> पत्तियां स्पाइन में बदल जाती है? किस में बदल जाती है? कांटों में बदल जाती है। Leaves become modified into the spine. Spine का मतलब है, आपने देखा होगा कि जो कैक्टस जो प्लांट होता है, कैक्टस प्लांट में इस तरीके से स्पाइन्स हमें नजर आते हैं। ये आपके लिए स्पाइन है और ये जो है ये फिलोक्लेड है। इसका जो स्टेम है वो लीफ लाइक स्ट्रक्चर में बदल जाता है और इसकी जो लीव्स हैं वो स्पाइन में बदल जाती हैं, जो एक प्रोटेक्टिव की तरह वर्क करती हैं। पिशिया, डाकफनी या कैक्टस, इसे हम ओपनसिया भी कहते हैं, इसका Best आंसर कंसिडर किया गया। आरपीएमटी 2014 में आया है। Next, just as a person moving from the Delhi to Shimla, Delhi to Shimla जाता है to escape the heat for the duration of the hot summer, thousands of migratory birds uh, from the Siberia and other extremely cold northern regions move to. तो यहाँ पर एक्चुअली <clears throat> यहाँ पर कहा गया है कि किस तरीके से ऑर्गेनिज्म अपने एडवर्स क्लाइमेट को टॉलरेट करते हैं। तो इसमें एक तो यहाँ पर रेगुलेशन आता है, कन्फर्मर्स आते हैं, माइग्रेशन आता है, सस्पेंड आता है। तो यहाँ पर माइग्रेशन की बात करी गई है। माइग्रेशन में जैसे कहा जाता है दिल्ली के लोग शिमला चले जाते हैं, ऐसे ही साइबेरियन जो सारस हैं वो एक्चुअली क्रैन जो हैं वो भरतपुर के केवलादेव नेशनल पार्क में आते हैं, जो कि राजस्थान में स्थित है। तो उसी के रेस्पेक्ट में ये बात करी जा रही है कि आप समझ गए होंगे। तो अल्टीमेटली जिस तरीके से इंसान माइग्रेट करते हैं वैसे बर्ड्स भी यहाँ पर माइग्रेशन करते हैं। AIPMT 2014 का ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, the following graph depicts a change in a two population A and B of herbivores in a uh, grassy, uh, grassy field. A possible reason for the these changes. इनमें चेंजेस क्या हो सकते हैं? ये पॉपुलेशन है, दो पॉपुलेशन है ए और बी, इनमें ग्राफ क्या हो रहा है? ए की पॉपुलेशन डाउन हो रही है और बी की पॉपुलेशन बढ़ रही है। तो क्या हो सकता है? Population A consumed by <coughs> consumed the member of population B. Population A consumed the member of population B. Population B के अगर मेंबर को कंज्यूम कर रहे तो पॉपुलेशन बी की पॉपुलेशन को कम होना चाहिए ना, लेकिन ऐसा नहीं है। Both plant population in this habitat decrease, decrease होते थे दोनों के ग्राफ नीचे जाने चाहिए थे। Population B competed more successfully for the food than the population A. तो यहाँ पर है कि फूड के लिए जो पॉपुलेशन बी है वो compete कर रही है, मतलब मोर, यहाँ सक्सेसफुली सर्वाइव कर रही है और वो ए के लिए कंपटीशन पैदा कर रही है, तो ए यहाँ पर कंपटीशन में उतना पावरफुल नहीं है, इस वजह से उसकी पॉपुलेशन डिक्रीज होती चली जा रही है। थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनेगा। 2015 में क्वेश्चन बना है। In which of the following interaction both partner are adversely affected. बढ़िया, एडवर्सली अफेक्टेड, जैसे कंपटीशन एकमात्र ऐसा इंटरेक्शन है पॉपुलेशन के बीच में जहां पर दोनों पार्टनर अफेक्टेड होते हैं, माइनस एंड माइनस रिलेशनशिप होता है, तो बढ़िया है, माइनस एंड माइनस ये रिलेशनशिप है। पैरासिटिज्म में प्लस एंड माइनस रिलेशनशिप है, म्यूचुअलिज्म में प्लस एंड प्लस रिलेशनशिप है, प्रेडेशन में प्लस एंड माइनस रिलेशनशिप है। तो करेक्ट आंसर हमारे लिए थर्ड बनता है। Next, stem modified into the flat green organs performing the functions of the leaves uh, are known as. अभी जो नागफनी का हम लोगों ने डायग्राम बनाया था फिल्लोक्लेट, एक्चुअली नागफनी या कैक्टस ये जीरोफिटिक प्लांट है, टिपिकल डेजर्ट के लिए अडप्टेड है, जहां पर मिनिमम अमाउंट ऑफ वाटर है। तो ये क्या करते हैं कि अपने लीव्स को स्पाइन में बदल देते हैं और स्टेम को अपने लीफ लाइक स्ट्रक्चर यानी कि फिल्लोक्लेट पर्णाभ स्तंभ में बदल देते हैं, है ना। तो वो क्या कहलाता है? तो पर्णाभ स्तंभ यानी कि फिल्लोक्लेट, अभी हमने डायग्राम में आपको एक्सप्लेन भी किया था। Next, Gauss's principle of competition exclusion state that. अब यहाँ क्या होता है कि कौन किसे एक्सक्लूज करेगा, मतलब यहाँ से रिमूव करेगा। Competition for the same resource uh, exclude species having the different food, uh, different food होगा तो देखो अगर दो स्पीसीज एक ही एरिया में प्रेजेंस हैं और उनका फूड अलग अलग है तो इनमें कंपटीशन होगा ही नहीं, ठीक है। तो no two species can occupy the same niche identify indefinitely for the same same limiting resource, same limiting resource है तो इनमें डेफिनेटली इनमें कंपटीशन होगा और उसमें उसमें से जो अधिक पावरफुल होगी या अधिक सुपीरियर होगी कंपटीशन में वो वहाँ पर एग्जिस्ट करेगी, बल्कि दूसरी जो इंफीरियर है या लेस कंपिटिटिव है वो वहाँ से एरेडिकेट उसे होना पड़ेगा। तो ये आपका करेक्ट आंसर बनता है। सेकेंड एनसीईआरटी बेस्ड बढ़िया क्वेश्चन है। ये है when does the growth rate of a population following the logistic model equal zero कब हो जाएगा? The logistic model is given, uh, ये दिया हुआ है, ये आपको जीरो कब देखने को मिलेगा? तो एक्चुअली इसी से रिलेटेड पिछले साल भी एक क्वेश्चन बना है। तो आप जानते हो लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व क्या होता है?
लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व आप जानते हो ये कैरिंग कैपेसिटी है, के को रिप्रेजेंट करती है। तो इस तरीके से यहाँ पर हमें लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व देखता है, मतलब एक पॉपुलेशन की ग्रोथ कैरिंग कैपेसिटी डिसाइड करती है। तो number of population, number of individuals in a population control by the carrying capacity. Carrying capacity का मतलब होता है, रिसोर्सेज, uh, वहां पर हैबिटेट कितना है, फूड कितना है, अदर रिसोर्सेज किस अमाउंट में प्रेजेंस है। और अगर यहीं पर रिसोर्सेज अनलिमिटेड होते तो ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व हो जाता है, जो जे शेप होता है, ये एस शेप होता है, जो लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व है। <laughs> तो यहाँ पर when the n nearly carrying capacity of the habitat, when n up, uh, upon k equal 0, uh, when death rate is greater than the birth rate, तो रेट, ये रेट जो होती है ना, ये कितनी होती है, तो मतलब आपका जो कैरिंग कैपेसिटी है वो अगर, uh, यहाँ पर नंबर ऑफ <coughs> इंडिविजुअल को ये कैरिंग कैपेसिटी डिसाइड करेगी, इसीलिए ये ग्रोथ कर्व यहाँ से अपर साइड में शिफ्ट ना होकर बिल्कुल बिल्कुल इसके पैरेलल चलता है, ये स्टेशनरी कंडीशन को शो करता है, इसीलिए हमारे लिए करेक्ट आंसर बन जाएगा ये। मतलब एक पॉपुलेशन में नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स को डिटरमाइन करता है वहाँ की कैरिंग कैपेसिटी, है ना, धारण क्षमता। हम्म। जैसे इसे एक और तरीके से भी समझाया जा सकता है, जैसे एक बोतल है, ये बोतल है, लॉजिस्टिक का मतलब होता है आपके लिए एक सामान, एक लॉजिस्टिक, एक मटेरियल। तो हर मटेरियल की एक कैरिंग कैपेसिटी होती है। जैसे ये एक लीटर पानी को होल्ड कर सकती है, कैरिंग कर, कैरी कर सकती है। तो इसमें एक लीटर से अगर ज़्यादा पानी को होल्ड, अ, रखा जाएगा तो अल्टीमेटली ये उस पानी को इसमें होल्ड ना करते हुए बाहर की तरफ इजेक्ट कर देगा। तो, अ, यही है कैरिंग कैपेसिटी का कंपस, अ, कंसेप्ट। मतलब एक इकोलॉजी, एक इकोसिस्टम का भी, एक पर्टिकुलर एरिया का भी एक होल्डिंग कैपेसिटी होती है। लॉजिस्टिक का मतलब यही होता है। Next, if plus sign is assigned to the benefits, मतलब प्लस, uh, बेनिफिट को शो कर रहा है, नेगेटिव साइन डिटरमाइन, uh, हार्म, और जो जीरो होता है वो न्यूट्रल इंटरेक्शन को शो करता है। Then the population interaction, uh, plus minus, uh, किसमें रिप्रेजेंट होगा? तो देखो एमेंसलिज्म में माइनस एंड जीरो रिलेशनशिप होता है, कॉमनसेलिज्म में प्लस एंड प्लस होता है, पैरासिटिज्म में प्लस एंड माइनस रिलेशनशिप होता है, म्यूचुअलिज्म में प्लस एंड प्लस होता है। तो आप देख सकते हो कि एक ही आंसर बनता है, वो है पैरासिटिज्म। थर्ड इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। Next, which of the following is correctly matched, कौन सा सही है निम्न में तो कौन, कौन सा सही सुमेलित है? Age pyramid biome, parthenium, Hysterophorus threat, threat of biodiversity, सही है, इसे टेरर ऑफ बंगाल के नाम से जानते हैं, याद रखने का है। बाकी एरेनकाइमा ओपंसिया में होंगे, स्ट्रेटिफिकेशन, स्ट्रेटिफिकेशन पॉपुलेशन में देखने को मिलेगा ही। मतलब जो डिफरेंट प्लांट होते हैं वो अपने डिफरेंट एरिया को ऑक्यूपाई करते हैं और उस ऑक्यूपाइड एरिया को स्ट्रेटिफिकेशन कहते हैं। स्ट्रेटिफिकेशन एक्चुअली एक मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी का रीजन भी बनता है जो टेरेस्ट्रियल में हमें देखने को मिलता है, जबकि स्ट्रेटिफिकेशन नॉर्मली हमें एक्वाटिक मीडियम में देखने को नहीं मिलता है। तो ये principle of competitive exclusion, exclusion was state by, ये है गॉसे, ये गॉसे का प्रिंसिपल है। इनमें कहा गया है कि मोर सुपीरियर जो स्पीसीज होती है वो दूसरे को वहाँ से एक्सक्लूड कर देती है, एरेडिकेट कर देती है, है ना। जैसे कहा जाता है गैलापेगोज, गैलापेगोज पर जब गॉट को इंट्रोड्यूस किया गया था जो कि ग्रेजिंग में मोर एफिशिएंट थी, घास चरने में ज़्यादा दक्ष थी, तो वहाँ से जो अबिंगडन टॉर्टोइज होते हैं वो कुछ एक आ, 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 साल के अंदर, मतलब वन डिकेज के अंदर वहाँ से विलुप्त हो जाते हैं, वहाँ से गायब हो जाते हैं। तो वो प्रिंसिपल यहीं पर इसमें एप्लीकेबल होता है। फर्स्ट करेक्ट आंसर है। ये देखो 2017 में भी आया है ये। Asymptote in logistic growth curve is obtained when, कब? जब आपकी कैरिंग कैपेसिटी एन के बराबर होगी, है ना। तो आ, मतलब जितनी भी पॉपुलेशन होगी उसकी एक पर्टिकुलर कैरिंग कैपेसिटी, वहाँ पर जितनी धारण क्षमता होगी इकोसिस्टम की, उतनी ही वहाँ पर पॉपुलेशन हमें देखने को मिलेगी। First is correct. Next चलते हैं माइकोराइजा। माइकोराइजा अच्छा है। Mycorrhiza is a mutual relationship between fungus and roots of higher plant, specially Pinus. NCERT ने जहां वाटर एब्जॉर्प्शन लिखा है वहां लिखा भी है Pinus seed may not germinate without mycorrhizal association. कहा तो यहाँ तक जाता है कि एक, एक ऑब्लिगेट म्यूचुअल रिलेशनशिप है जहाँ एक दूसरे के एब्सेंस में एक दूसरे की सर्वाइवल अफेक्ट हो सकती है, तो वही चीज़ है। तो ये एक म्यूचुअलिज्म का बढ़िया एग्जाम्पल है। NEET 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। सहोपकारिता का बढ़िया एग्जाम्पल है, प्लस एंड प्लस, यानी कि एक दूसरे को ये, क्योंकि माइकोराइजा फंगस है, फंगस को खाना चाहिए, खाना कौन देता है? रूट्स, और रूट्स को ये फंगस क्या सप्लाई करते हैं? वाटर और मिनरल्स। मिनरल्स में भी खासतौर से याद रखना sulphur, sulphur sorry phosphorus, phosphorus को ये एब्जॉर्ब करके उस रूट्स को प्रोवाइड करते हैं। Next, plant which produce कैरेक्टरिस्टिक न्यूमेटोफोर्स, देखो न्यूमेटोफोर्स क्या होता है? न्यूमेटोफोर्स आपको याद हो तो ये एक मैनग्रोव प्लांट होता है, उसमें हमें देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ये सॉइल है, सॉइल में ये जो इस टाइप से जो सेकेंडरी रूट्स होती हैं वहाँ से जियो निगेटिव यहाँ पर रूट्स एराइज होती हैं, इन्हें रेस्पिरेटरी रूट्स भी कहते हैं। यहाँ से ऑक्सीजन ऑब्टेन करती हैं और CO2 को इजेक्ट करती हैं और ये प्लांट के दूसरे हिस्सों में इस गैसियस एक्सचेंज को कंडक्ट कराती हैं। क्यों? क्योंकि ये दलदली भूमि में उगते हैं, क्योंकि ये मार्शी प्लेसेस पर उगते हैं जहाँ सफिशिएंट सॉइल में एयर नहीं है। ऐसी कंडीशन में एयर की सप्लाई के लिए ये हेलोफाइट का यूनिक करेक्टर है। यहाँ एक विविपेरी शब्द आता है। विविपेरी का मतलब होता है, vivipary is also unique character of halophytes. जैसे मैनग्रोव है जिसमें राइजोफोरा हम लोग स्टडी करते हैं, मैनग्रोव में यहाँ पर विविपेरस नेचर होता है। विविपेरी का मतलब होता है पेरेंटल केयर। तो एक्चुअली इनके सीड प्लांट पर ही जर्मिनेट होते हैं और वहां से जर्मिनेटेड सीड ही सॉइल में पहुंचते हैं। इसे हम विविपेरस सीड जर्मिनेशन कहते हैं। सीड जर्मिनेशन के लिहाज से देखा जाए तो तीन तरीके से सीड जर्मिनेशन होता है। एपिजियल सीड जर्मिनेशन, जिसमें सीड जर्मिनेशन के दौरान जमीन से बाहर आ जाता है। हाइपोजियल, जिसमें सीड जमीन के अंदर ही प्रेजेंस रहता है। तो यहाँ एक विविपेरस सीड जर्मिनेशन है जो हेलोफाइट का यूनिक करेक्टर बनता है। नेक्स्ट, निक्के क्या है? निक्के बढ़िया एक शब्द है पॉपुलेशन इंटरेक्शन के अंदर, population and organism and population में। दूसरे ही पेज पर आप एनसीईआरटी में देखें तो निके की बात करेंगे। निके के लिए कहा गया है कि पर्टिकुलर जो स्पीसीज है एक पर्टिकुलर हैबिटेट के लिए हाईली अडप्टेड होती है और उसकी जो फंक्शनिंग है उस इकोसिस्टम के लिए बहुत ही वैल्यूएबल होती है। उसकी एब्सेंस में वो इकोसिस्टम डिस्टर्ब हो सकता है, प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर सकता है, तो उससे रिलेटेड है। They the range of temperature that the organism need to live, the functional role, बढ़िया फंक्शनल रोल ऐसा कभी भी लिखा है तो इस पर बात की जा सकती है। By the organism where it live, जहां वो रहता है। फिजिकल स्टेप ये नहीं है, बायोलॉजिकल फैक्टर नहीं है, करेक्ट आंसर सेकंड बनता है। नेक्स्ट, नेटलिटी रिफर्ड मतलब जन्म दर। जन्म दर क्या है? एक पर्टिकुलर टाइम में एक पॉपुलेशन के अंदर जितने ऑर्गेनिज्म जन्म के द्वारा जुड़ जाते हैं उसे हम नेटलिटी कहते हैं। Number of individual living, living नहीं, छोड़ते नहीं है बल्कि जुड़ते हैं, है ना, एंटरिंग ए हैबिटेट, है ना। Number of individual entering, entering तो आपके इमिग्रेशन से भी हो सकता है, तो बर्थ रेट को शो करेगा, ठीक है। Birth rate third correct answer बनता है। In a growing population of a country, देखो ग्रोइंग क्या होता है आपका, ये प्लॉटेड अगर करें तो इसमें अपन देखेंगे इस तरीके से पॉपुलेशन हमें नजर आती है, है ना। आप देखोगे कि ये है प्री रिप्रोडक्टिव, कौन है?
प्री रिप्रोडक्टिव, ये प्री रिप्रोडक्टिव, प्री रिप्रोडक्टिव मतलब एक साल से लेकर 18 साल के जो बच्चे हैं वो, ये होते हैं रिप्रोडक्टिव। रिप्रोडक्टिव का क्या मतलब होता है? ये आपके हैं more than nine, eighteen to fifty years तक मान लो, है ना। और ये है आपके पोस्ट रिप्रोडक्टिव मतलब बुजुर्ग, ये हैं आपके 51 से 100 ईयर्स के लोगों को ले लो। तो कहा जाता है कि ये प्लॉट अगर बड़ा है तो ये असेंडिंग पॉपुलेशन कहलाएगी, अगर ये छोटा हो जाता है तो डिसेंडिंग कहलाएगी, अगर रिप्रोडक्टिव के बराबर होता है <coughs> तो ऐसी कंडीशन में ये स्टेबल पॉपुलेशन कहलाती है। तो reproductive and pre reproductive individuals are equal, equal में वो स्टेबल हो जाएगी। प्री रिप्रोडक्टिव मतलब बच्चे, pre reproductive individuals are less, less हो जाएंगे तो वो डिक्लाइन में चले जाएगी। Reproductive individual are less than the post reproductive, pre reproductive individual are more than reproductive. ये बढ़िया है। प्री रिप्रोडक्टिव की संख्या आपके रिप्रोडक्टिव से ज्यादा है, मोर देन, तो ये अपनी असेंडिंग पॉपुलेशन का ग्राफ बन जाता है, इसलिए फोर्थ इसका करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following population interaction is widely used in medical science for the production of antibiotics? Antibiotics में याद रहे एमेंसेलिज्म रिलेशनशिप होता है। देखो एक फंगस है या फंगस है, सपोज पेनिसिलिन है, पेनिसिलिन एंटीबायोटिक प्रोड्यूस करती है। पेनिसिलिन का कोई डायरेक्ट रिलेशन बैक्टीरिया से नहीं है, पेनिसिलिन तो जस्ट एक केमिकल प्रोड्यूस करती है। ये बात अलग है कि बैक्टीरिया उसमें सर्वाइव नहीं कर पाते, तो कोई प्रॉपर इंटरेक्शन इसमें नहीं है। तो इसीलिए कहा जाता है कि पेनिसिलिन यहाँ न्यूट्रल रहता है, ना तो इसको बेनिफिट है, बैक्टीरिया के मरने से कोई बेनिफिट नहीं है, ना ही कोई लॉस है, लेकिन हाँ बैक्टीरिया को लॉस हो रहा है, तो इसीलिए इसमें जीरो एंड माइनस रिलेशनशिप हमें देखने को मिलता है। तो ये एक अच्छा है, एमेंसेलिज्म पर क्वेश्चन बन रहे हैं। एमेंसेलिज्म पर एनसीईआरटी ने ज़्यादा इंफॉर्मेशन दी नहीं है, बस टेबल में एमेंसेलिज्म का जिक्र किया है। अभी आप पर प्रीवियस ईयर इसी पेपर में देखेंगे कि ये क्वेश्चन दो दो बार पुटअप किया जा चुका है, 2018 में ही आ चुका है, ठीक है। अभी एक और मिलेगा आपको, ये match the column first and second 19 में आया हुआ है। लाइकेन सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बिटवीन क्या, एल्गी एंड फंजाई। लो भाई लाइकेन ये रहा, तो कुछ आप देख लो इस तरीके से। सी में फोर्थ आपको कहाँ नजर आ रहा है, सी में फोर्थ ये नजर आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप सबकी मैचिंग कर लो, दैट्स इट हो जाएगा, है ना।
Which of the following is not a attribute of the population? Mortality होती है, सेक्स रेशो होता है, नेटलिटी होता है, स्पीसीज इंटरेक्शन, ये करेक्टर नहीं है एक्चुअली, उसका एट्रीब्यूट नहीं है, ये उसका एक स्पीसीज में इंटरेक्शन हो सकता है। 2020 का क्वेश्चन है। सेकेंडरी मेटाबोलाइट, बढ़िया, ये तो एक ऐसी हेडिंग है जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, है ना। सेकेंडरी मेटाबोलाइट में मैं हर साल मान के चलता हूँ कोई ना कोई क्वेश्चन मिलता है, है ना। पिछली साल जैसे गंगानगर में जो पेपर हुआ था NEET का, उसमें ज़रूर पूछा गया था, मॉर्फिन पर क्वेश्चन आया था, तो ये आ चुका है। उससे पिछली साल एब्रिन और रेसिन पर क्वेश्चन आया, उससे पहले लैक्टिन कॉन कैनाबिलिन पर आया। तो इस तरीके से इस पर हमेशा क्वेश्चन फ्रेम हो रहे हैं। तो सेकेंडरी मेटाबोलाइट क्या करते हैं, देखो याद करो प्रेडेटर। प्रेडेटर में आपको समझाया गया था कि किस तरीके से कुछ प्लांट एल्कलॉइड को प्रोड्यूस करते हैं, जैसे निकोटिन है तो वो टबैको प्रोड्यूस करती है, अफीम है तो बहुत सारे मॉर्फिन, कोडिन, थीवेन, नार्कोटिन ये एल्कलॉइड प्रोड्यूस करती है, सिर्फ इसलिए जिससे कि इसके जो हर्बीवोर्स हैं, प्रेडेटर्स हैं, वो इसे न खा सके, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं एल्कलॉइड सेकेंडरी मेटाबोलाइट में आते हैं। तो ये डिफेंस में काम आते हैं, डिफेंस एक्शन, यानी कि प्लांट अपने जो हर्बीवोर्स हैं उनसे बचना चाहता है, इसलिए डिफेंस में ही उसने इंट्रोड्यूस किया था आ, अपने उनके स्पाइन या थॉर्न्स को, थॉर्न्स और स्पाइन से भी बच जाता है, है ना। Next question, in the exponential growth equation, तो इक्वेशन तो ये है, है ना, ये क्या है actually the basis of exponential logarithm, logarithm तो है नेचुरल लॉगरिथम, है ना, तो एक्सपोनेंशियल ये है बेस ऑफ नेचुरल लॉगरिथम, है ना, जियोमेट्रिक नहीं है, नंबर ऑफ लॉ ये नहीं है, तो सेकंड इसे याद रखना होगा तुम्हें। एमएनसेल देखो फिर से आ गया, ये 2000 अ, अभी अपन को कहाँ मिला था, ये, ये मिला था, ये 2018 में आया, और अब कहाँ आ रहा है वही क्वेश्चन, ये फिर से आ रहा है 2021 में, यानी कि 18, 19, 20, 21 फिर से रिपीट हो रहा है। तो उसमें इन्होंने ज़्यादा करेक्ट करके दिया है कि ये रिलेशनशिप होगा जीरो और एक होगा माइनस में, जीरो एंड माइनस रिलेशनशिप है, यहाँ उन्होंने मच बेटर उसको रिप्रेजेंट कर रखा है, है ना। नेक्स्ट चलते हैं। In spite of the interspecific competition in nature, which, uh, mechanism of, uh, uh, mechanism the competing species might have evolved <coughs> for their survival, है ना। तो प्रकृति में अंतरजातीय प्रतिस्पर्धा के बावजूद प्रतिस्पर्धा करने वाली जातियों ने अपने अंतर्जीविता के लिए कौन सी विधि का विकास कर रखा है? संसाधन विभाजन, रिसोर्सेज पार्टीशन। आप रिसोर्स के पार्टीशन कर लो, अलग-अलग, अ, जोन में, हैबिटेट में, अ, खाना, अ, अपने फूड को इनटेक करो या अलग-अलग टाइम पर करो, या फिर फूड का जो टाइप है उसी को चेंज कर लो। तो ऐसी कंडीशन में आप, अ, कंपटीशन से बच सकते हो। तो रिसोर्स पार्टीशन बढ़िया है। Next, which one of the following statement can not be connected to predation? Predation के लिए क्या सही नहीं होगा? प्रेडेशन मतलब एक शेर एक हिरन को खा रहा है, मतलब शेर शिकारी है और हिरन शिकार है, तो यहाँ पर एक को लॉस होना है और एक को benefit. It might lead the extinction of a species. Both the interaction species are negatively impact. Negatively नहीं, एक प्लस में रहता है। Necessity to the natural maintain the ecological balance, help to maintain the species diversity in the in a community. तो इन can not पूछा है ना, तो यहाँ पर कह रहा है कि दोनों ही, अ, निगेटिव इम्पैक्ट में रहते हैं, निगेटिव में नहीं रहते, बल्कि प्रेडेशन में प्लस एंड माइनस रिलेशनशिप होता है। तो सेकंड करेक्ट आंसर अपना बन जाता है। Uh, while explaining interspecies population plus sign, uh, benefit, negative, uh, harmful impact, zero negative, which of the following interaction can be assigned plus and minus? ऐसा भी अपन को पिछले भी, uh, क्वेश्चन मिल चुका है, 2022 में फिर से आ रहा है। मैं इसीलिए, uh, CLC इसीलिए आपको इस टाइम पर ये वापस रिवाइज करा रही है, क्योंकि इसी में से क्वेश्चन कहीं ना कहीं थोड़ा डेटा चेंज करके क्वेश्चन ऐसे ही फ्रेम होंगे, तो ये हमारे लिए ज़्यादा अभी इस टाइम बेनिफिशियल, ठीक है। तो इसमें प्लस एंड माइनस का रिलेशनशिप क्या होगा? एमेंसलिज्म तो आपने अभी देखा कि जी, अ, जीरो माइनस है, कॉमेंसलिज्म प्लस एंड प्लस है, कंपटीशन माइनस एंड माइनस है, प्रेडेशन आपके लिए प्लस एंड रिलेस-, माइनस रिलेशनशिप में देखने को मिल रहा है। फोर्थ करेक्ट होगा। आ, इसमें है कि 8 ड्रोसोफिला है लेबोरेटरी में, पॉपुलेशन में 80 है ना, पॉपुलेशन ऑफ 80 डाइड, 8 मर चुके हैं एक सप्ताह के अंदर, 80, अ, जो पॉपुलेशन थी उसमें से। डेथ रेट ऑफ क्या होगी? तो डेथ रेट आपकी होगी एट अपॉन एट्टी, तो एट अपॉन एट्टी कितनी हो जाएगी आपकी पॉइंट जीरो वन, तो ये करेक्ट आंसर बन जाएगा फोर्थ। 2022 का क्वेश्चन है। Secondary productivity is rate of the of formation of new organism matter by secondary productivity. तो सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी तो हर्बीवोरस से रिलेटेड होगी ना, प्रोड्यूसर तो कंज्यूमर से होगी सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी का कनेक्शन आपका होता है प्रोड्यूसर से, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी का कनेक्शन होगा आपके कंज्यूमर से, है ना। तो बढ़िया फर्स्ट आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं, which of the following process during the decomposition is correctly described. Correctly है ना, तो ये जरूर है, एक बढ़िया क्वेश्चन है। Catabolism last step in the decomposition under the fully anaerobic condition. Leaching, leaching water soluble organism nutrients rise to the top layer of the soil, top layer की ओर नहीं आते, है ना, तो ये करेक्टली डिस्क्राइब्ड किया गया है। Humification leading to the accumulation of the dark colour substance humus which undergo the microwave fast, fast activity होने से ये गलत हो गया, ठीक है। Fragmentation carried out by the organism such as earthworm, earthworm fragmentation करता है, तो इसका मेरे हिसाब से थर्ड वन। लीचिंग देखो, इसमें क्या कह दिया है कि लीचिंग में मिनरल अपर साइड में आते, अपर नहीं आते बल्कि लोअर साइड में जाते हैं। यहाँ पर जो लीफ है सपोज ये डिग्रेड हो रही है, तो ये ए जोन होता है, ये बी जोन होता है। तो कहा जाता है कि जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस है वो वाटर के साथ मिक्सअप होके इस लोअर जोन में चले जाते हैं, जहां पर ये प्लांट की रूट्स भी नहीं पहुंच पाती हैं। ऐसा एनसीईआरटी ने लिख रखा है कि inorganic substance soluble in water move towards the lower surface of the uh, soil profile. Horizon, horizon शब्द एनसीईआरटी ने यूज किया है। हॉरिजन uh, इनको कहते हैं, ये ए बी सी डी ऐसे होती है, तो बी जोन में ये जाके अकुमुलेट हो जाते हैं, which are unavailable for plants. तो ऐसी कंडीशन है। थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। Next, match the following and select the correct option. क्या पॉपुलेशन ग्रोथ, ग्रोथ कौन कराएगा? नेटेलिटी कराएगी, है ना। पॉलिनेशन, पॉलिनेशन इकोलॉजिकल सर्विस हो जाएगी। चलो यहीं से सोच लो। सी में फोर्थ कहाँ है? सी में फोर्थ दो में है, थर्ड एंड फोर्थ में, और आपका डी में थर्ड कहाँ है? डी में थर्ड, तो आपका फोर्थ करेक्ट आंसर बन रहा है, बाकी अपन देख लेंगे। नेक्स्ट, बढ़िया। If 20 joule of energy is trapped uh, producer, Then the how much energy available in peacock as the food. तो 20 कहाँ है, यहाँ पर 20 जूल यहाँ, तो 2 यहाँ, फिर आपकी 0.2 यहाँ है, और पिकॉक में कितनी हो जाएगी, 0.02 जूल हो जाएगी, है ना। तो 0.02 जूल कहाँ है, 0.02 ये रहा, तो फर्स्ट करेक्ट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट, स्टैंडिंग क्रॉप क्या होता है, मिनरल स्टैंडिंग क्रॉप। देखो स्टैंडिंग स्टेट कहते हैं इनऑर्गेनिक कंपोनेंट्स के लिए, है ना, मिनरल्स के लिए, और, और ऑर्गेनिक मैटर जहां फॉर्मेट होता है, जनरेट होता है, उसको कहते हैं स्टैंडिंग क्रॉप। तो mass of living organism at a particular time in any trophic level of food chain known as standing crop, वो किसी के लिए भी हो सकता है। In an ecosystem, the rate of productivity of organism matter during the photosynthesis term as, photosynthesis हो रही है तो ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी हो जाएगी, थर्ड करेक्ट आंसर बनेगा। The mass of the living material at a trophic level at particular time is called है लिविंग मैटर। देखो फिर से हो गई स्टैंडिंग क्रॉप। देखो अभी 2015 में आया, ठीक है, और अभी अपन ने देखा है इसको क्या, स्टैंडिंग क्रॉप 2014, 14, 15 दोनों में रिपीट हो रहा है, <coughs> ये आरपीएमटी वो ये आईपीएमटी में, तो ये चीज याद रखना है हमको। Vertical distribution of different species occupying different area. ये छोटे छोटे प्लांट हैं, ये इससे बड़ा प्लांट है, ये इससे बड़ा प्लांट है, तो इसे कहेंगे हम स्ट्रेटिफिकेशन, याद रखना। बढ़िया है। अच्छा, अक्सर क्वेश्चन ये पूछा जाता है स्ट्रेटिफिकेशन पर, इस तरह, है ना। An association of individual of different species living in the same habitat and having functional interaction is niche. ये निके भी अभी आप पूछा जा चुका है। फंक्शनल, फंक्शनल जैसे ही शब्द आए आप निके की ओर जाना, ठीक है। Next, most animal that live in deep ocean, ocean, ocean की बहुत गहराई में पाए जाते हैं, तो ये यहाँ पर कायदे से आर्की बैक्टीरिया की प्रेजेंस होती है। एनसीईआरटी लिख रखी है कि some archaebacteria may survive for 100 degree centigrade in in hot springs and deep sea hydrothermal vents. Deep sea hydrothermal vents, गर्म जल की धाराएं जो समुद्र के नीचे बहती हैं, वहां कायदे से हेलोफिल बैक्टीरिया प्रेजेंस होते हैं, जो कि आर्की बैक्टीरिया की टाइप है। यहाँ का टेम्परेचर 100 से 400 तक हो सकता है, यहाँ पर ये सर्वाइव करते हैं। तो यहाँ पर ये कैसे होंगे, है ना। तो टर्सरी कंज्यूमर डेट्रीवोरस, क्योंकि वहां पर गहराई में समुद्र में कोई फूड चेन वर्क नहीं करेगी, बल्कि डेड ऑर्गेनिक मैटर जो अपर साइड में वाटर के है वो धीरे धीरे सेडिमेंट होगा, और वहां पर पहुंचेगा। हालांकि वो एक तरीके से कीमो ऑटोट्रॉफिक भी कंसिडर होते हैं, लेकिन ज़्यादातर डेट्रीवोरस नेचर में आता है। टेंसले बढ़िया है, याद रखना। इकोसिस्टम शब्द किसने दिया? टेंसले ने दिया। The primary producer of the deep sea hydrothermal vent क्या है? हेलो, फिर से आ गया कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया। तो वहां पर इसीलिए ये आपको दिखाए जा रहे हैं कि किस तरीके से क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। इवन सही बोला जाए तो ये रिपीट हो रहे हैं, है ना। तो यहाँ कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया हो जाएंगे, है ना, डीप सी में। अभी देखो ये 2015 का है, वही क्वेश्चन है लगभग 2016 में फिर से आ गया। तो आप इन चीज़ों पर फोकस करें, ध्यान दें, ध्यान से इन चीज़ों को समझें, है ना। तो ये next, which ecosystem has the maximum biomass? Biomass forest के अंदर जाके होगा। आपको याद हो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट यानी कि अमेज़न फॉरेस्ट इतना विशाल का फॉरेस्ट है, बड़े फॉरेस्ट है कि यहाँ टोटल अर्थ का 20% ऑक्सीजन प्रोड्यूस होता है और मैक्सिमम यहाँ बायोडाइवर्सिटी प्रेजेंस होती है, तो बायोमास बहुत ज़्यादा होता है, है ना। नेक्स्ट चलते हैं। In relation to gross primary productivity and the net primary productivity of a which of which one of the following statement is correct? <clears throat> GPP, जैसे एक फॉर्मूला दिया है NPP is equal to GPP minus R, है ना। Gross primary productivity and net productivity are one and the same, same नहीं होते। ये अगर 100% है तो आपकी ये अगर 10% है सपोज, तो ये 100% होगी, है ना, और ये 90% होगी। 90% ये है क्योंकि इसमें से 90 को हटाया जाता है तब 10% ये नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी बचती है। तो सेम कैसे हो जाएगा? There is no relationship between gross primary relation होता है। Gross primary productivity is always less than net, no, gross productivity is always more than net, more होता है। जीपीपी 100% होती है, एनपीपी 10% होती है, है ना। एक लिंडमैन हुए हैं, उनका 10% रूल भी है। कहा जाता है एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में 10% एनर्जी <coughs> रिलीज होती है। अभी आ, अपन ने एक पीकॉक वाले क्वेश्चन को सॉल्व किया है, वहां पर 20 जूल प्रोड्यूसर के पास थी, तो वहां कितनी पहुंचते पहुंचते हो गई, तो वो आपके 10% के अकॉर्डिंग ही ट्रांसफर हुई और उसका जो एनर्जी लेवल है वो पहुंच जाता है 0.02 जूल। वही कंसेप्ट यहाँ लागू होता है। Next, match the trophic level which their correct species example in grassland ecosystem. Grassland ecosystem के लिए क्या सही है? तो आपका फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल कौन हो जाएगा? घास में घास को कौन खाएगा? रैबिट। हम्म?
तो फर्स्ट, फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल मतलब टी वन की बात हो रही है तो प्रोड्यूसर होगा, घास होगी ऑब्वियसली, है ना। और, अ, सेकंड ट्रॉफिक लेवल क्या हो जाएगा, रैबिट हो जाएगा, घास को खाता है। यहीं पर देख लो सी में क्या जा रहा है, सी में फोर्थ, सी में फोर्थ लोगो, एक ही है आंसर। ऐसे बढ़िया क्वेश्चन होते हैं, है ना, अगर दो भी ऑप्शन हमें पता है बड़े आराम से सॉल्व कर सकते हैं, है ना। ये फिर से आ गया वही। आर क्या होती है, रेस्पिरेटरी लॉस, रेस्पिरेशन में, क्योंकि वर्क करने में जो एनर्जी कंजम्पशन होती है उसके बाद में जो एनर्जी बचती है वो एनपीपी कहलाती है और वो बॉडी में स्टोर होती है। Next, giving below are two statement, ठीक है। Decomposition is a process in which the detritus is degrade into the simpler statement by microbe. चलो बढ़िया, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो ऑर्गेनिक डेड ऑर्गेनिक मैटर है उसे सिंपल कंपाउंड में तोड़ते हैं, बिल्कुल सही बात। Decomposition is faster if the detritus rich in lignin chitin. Lignin chitin होगा तो डिकम्पोजिशन स्लो हो जाएगा, फास्टर नहीं। फास्टर तो तब होगा जब वाटर कंटेंट होगा, जब से प्रोटीन कंटेंट होगा, समझ गए, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। फर्स्ट सही है, सेकंड गलत है, है ना। सेकंड इज इनकरेक्ट, करेक्ट हमारे लिए आंसर सेकंड बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। What type of ecological pyramid would be obtain. देखो यहाँ कह रहा है प्राइमरी कंज्यूमर, प्राइमरी कंज्यूमर आपका 10 ग्राम है, ग्राम मतलब मास की बात हो रही है। ये कितना है प्राइमरी कंज्यूमर 60 ग्राम, फिर क्या है 120। तो दिख रहा है ना आपको इन्वर्टेड बायोमास के लिए, इन्वर्टेड पिरामिड ऑफ बायोमास, ग्राम में, ग्राम किसमें, मास को कैलकुलेट करते हैं ना। Next, which of the following ecological pyramid is generally inverted. समुद्र में बायोमास का पिरामिड हमेशा इन्वर्टेड होता है, क्योंकि फाइटो वहां पर होते हैं फाइटोप्लैंक्टन, फाइटोप्लैंक्टन का बायोमास हमेशा लेस, अ, होता है एज कंपेयर टू फिशेस, इसीलिए इसका सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। Next, which of the following statement is not correct. Pyramid of biomass in, uh, sea is generally upright. गलत हो गया, लो यही गलत हो गया। Pyramid of energy always upright, सही है। नंबर ऑफ ग्रासलैंड अपराइट, सही है। Pyramid of biomass sea is generally inverted, ये भी सही है। फर्स्ट करेक्ट आंसर, क्योंकि नॉट करेक्ट पूछा है। Secondary succession take place, secondary succession में टाइम कम लगता है और वहां होता है जहां पहले से क्लाइमेटिक कंडीशन मौजूद है, सॉइल ऑलरेडी प्रेजेंस, जैसे डिफॉरेस्टेशन है, फ्लड से जो फॉरेस्ट है वो डिस्ट्रॉय हो गए हैं वहाँ होता है, और प्राइमरी वहाँ होता है जहाँ सॉइल भी नहीं है, जैसे बेयर रॉक्स हैं, जैसे न्यू प्रिपेयर्ड पॉन्ड्स हैं, जैसे कि आपके uh, वो न्यूली कूल्ड लावा है वहाँ पर। तो यहाँ पर क्या करोगे, न्यू कूल्ड लावा प्राइमरी होगा, बेयर रॉक प्राइमरी होगा, डिग्रेड फॉरेस्ट, ये सही है। न्यू क्रिएटेड पॉन्ड, देखो वही एनसीईआरटी के सारे दे रखे हैं। थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। Next, during the ecological succession the number of uh, numbers and uh, type of animals remain constant. जंतु व संख्या स्थिर रहती है, स्थिर नहीं रहती बल्कि चेंज होती है। The change lead to the community that in nearly equilibrium with the environment and called the pioneer. Pioneer नहीं होती, इक्विलिब्रियम तो क्लाइमेक्स वेजिटेशन होती है ना। द ग्रेजुअली एंड प्रेडिक्टेबल, बहुत बढ़िया, ये इकोलॉजी की वो सक्सेशन की डेफिनेशन दी गई, प्रेडिक्टेबल एंड ग्रेजुअली, धीरे धीरे और प्रेडिक्टेबल ग्रोथ जो होती है ना सक्सेशन की, पॉपुलेशन की, वो कहलाती है सक्सेशन। ठीक है, तो आपके लिए करेक्ट आंसर थर्ड बनता है। Next, which of the following would appears as uh, the pioneer organism on bare rock? Bare rock पर पायनियर कौन होता है? Lichen. Clear. Next, which of the following is correct for R selected species? R selected species क्या होगी? लार्ज नंबर और स्मॉल प्रोजेनी होगी। फोर्थ करेक्ट आंसर बन जाएगा। Next, presence of the plant arranged into the well uh, defined vertical layer depending on their height can be seen best in, है ना। तो स्विस्ट पर ऊर्ध्वाधर स्तरों में व्यवस्थित पादपों की अपनी लंबाई के अनुसार उपस्थित सबसे अच्छी कहाँ देखी जा सकती हैं? Tropical and forest, grassland, temperate, tropical. तो ट्रॉपिकल में आप देख लो, बढ़िया बड़े बड़े प्लांट मिल जाएंगे। ये बढ़िया है, गिवन नाइट्रोजन साइकिल्स है। तो उपभोक्ता है तो ये है प्रोड्यूसर। कौन है? प्रोड्यूसर। ये प्रोड्यूसर है आपके लिए, है ना, प्रोड्यूसर। ओके, तो आपका ये सी कौन है? प्रोड्यूसर। और ये क्या हो रहा है? ये स, ये वेदरिंग है, वेदरिंग, वेदरिंग मतलब रॉक है, है ना। <coughs> तो सी में आपका क्या जा रहा है? सी में है प्रोड्यूसर। सी में प्रोड्यूसर कहाँ है आपको? सी में लेटर फॉल हो रहा है? नहीं। सी में मिनरल रॉक हो रहे हैं? नहीं। सी में प्रोड्यूसर ये है, सी में ये, तो आपका थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है in which of the following both pair have correct combination, है ना। करेक्ट कॉम्बिनेशन क्या है? Gaseous nutrient cycle, nitrogen sulphur, sulphur नहीं होगी, है ना। सेडिमेंट लाइफ साइकिल क्या है? कार्बन, कार्बन तो गैसियस है, ये गलत हो गया। Gaseous nutrition sulphur and phosphorus, gaseous नहीं है ये। गैसियस न्यूट्रिएंट्स है कार्बन नाइट्रोजन, सेडिमेंट्री है सल्फर, ये बढ़िया क्वेश्चन आंसर बनना है। कार्बन गैसियस सल्फर, सल्फर फिर गलत हो गया यहाँ पर, तो करेक्ट थर्ड आंसर है। The amount of nutrients such as carbon, nitrogen, phosphorus and calcium presence in the soil any given time is referred to as standing state. वही क्वेश्चन वही पॉइंट पर बार बार क्वेश्चन बनना है, इस चीज को याद रखो। अभी थोड़ा दिमाग से खेलने का वक्त है, टेक्निकली अभी पढ़ाई करने की ज़रूरत है, टेक्निकल पढ़ाई करने की ज़रूरत है, है ना, मास स्टडी की ज़रूरत नहीं है। अब हमें ये समझना है किस टाइप के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में बने हैं और किस टाइप के न्यू फ्रेम हो सकते हैं। इस तरीके से इसे, इसे मैकेनिकल टेक्निकल स्टडी कह सकते हो। तो second, which one of the following will accelerate phosphor phosphorus cycle? Volcanic activity, weathering of rock. आप चट्टानों को तोड़ने लगो, फास्फोरस आपको एक्सेस अमाउंट में मिलने लगेगी। नेक्स्ट, डेट्रिटस ब्रेकडाउन और detritus small smaller particle, this process is called fragmentation. Hmm detritivores मतलब अर्थवॉर्म अगर काटेगा तो इसको देखो ये सेम फिर से रिपीट हो गया। तो कहने का मतलब है कि इतने क्वेश्चंस थे 2022 तक के आपसे डिस्कस किए जा चुके हैं, है ना। आप इनको दिमाग में सेट करें और इसी ट्रेंड पर मे बी पॉसिबल कि फर्दर क्वेश्चन बनेंगे, है ना। कोई एकदम से ट्रेंड चेंज नहीं होता है। Okay, thank you.